नमस्कार साथियों, मैं वेद प्रकाश आपके अपने YouTube channel Prakash study में आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज हो गई 9 जनवरी 2023। आज जो प्रथम शिफ्ट में जो पेपर हुआ है सीटेट का, आज इस वीडियो में करेंगे। स्टार्टिंग करते हैं इस वीडियो में बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र से। ये साथियों पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नियम यह सुझाव देता है कि शरीर के विभिन्न अंग विकास के विभिन्न चरणों में भिन्न भिन्न दरों से विकसित होते हैं? नीचे आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं, ये आपको सही आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी विकास की दिशा अधोगामी एवं शीर्षगामी है। साथियों अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, निम्न में से कौन सा कथन सही है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी बच्चों का विकास एक सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीसरा, इसमें पूछा गया है आनुवांशिक विन्यास की पूर्व निर्धारित रूप से प्रकट होने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? यानी खाली स्थान भरना है। इसका सही आंसर आपको नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से छांटना है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी परिपक्वता कहलाती है। क्या कहलाती है वो प्रक्रिया? परिपक्वता कहलाती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौथा, इसमें पूछा है खाली स्थान दो दे रखे हैं, एक पहला दे रखा है, एक ये दूसरा दे रखा है। ये खाली स्थान भरने हैं इनमें से समाज समाजीकरण का प्राथमिक और फिर खाली स्थान समाजीकरण का द्वितीय कारक है, यानी प्रथम और द्वितीय कारक पूछे हैं समाजीकरण के। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी परिवार समाजीकरण का प्राथमिक और विद्यालय सेकंड समाजीकरण का द्वितीय कारक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पाँच में पूछा है लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार सात आठ वर्षीय बच्चों में नैतिक निर्णय लेने का आधार क्या है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी दंड और आज्ञा पालन। राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा। Next question, question number six, six में पूछा गया है जीन पियाजे के सिद्धांत में क्रमबद्धता किस संदर्भ में प्रयोग हुआ है? नीचे आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला, यानी वस्तुओं को किसी एक आयाम जैसे लंबाई पर आधारित क्रम देना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन में पूछा है पाँच वर्षीय नसीमा को यह लगता है कि चिकनी मिट्टी के गोले को यदि दबाकर एक सांप के रूप में परिवर्तित करें तो चिकनी मिट्टी बढ़ जाती है। जीन पियाजे के अनुसार इसकी इस सोच के पीछे कौन सा तर्क है? नीचे आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सेवन का right answer option number second हो जाएगा, यानी ये सोच है आपकी केंद्रीय केंद्रीयता की। किसकी सोच है? यानी नसीमा की ये सोच जीन पियाजे के अनुसार केंद्रीयता की सोच है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, लेव वाइगोत्स्की के संज्ञा संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत खाली स्थान दे रखा है पर आधारित है। खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? इन नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी खाली स्थान की जगह पर आएगा सामाजिक संरचना, यानी सामाजिक संरचना पर आधारित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, नौ में पूछा है लेव वाइगोत्स्की ने बच्चों के स्वयं के संवाद करने की क्रिया के लिए किस शब्द का प्रयोग किया है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर क्या होगा? नौ का राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी निजी संवाद पर। किस पर? निजी संवाद पर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस, दस में पूछा है एक प्रगतिशील कक्षा की निम्न में से कौन सी विशेषता है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी संयोगिता, सहयोगिता पूर्ण अधिगम। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह में पूछा है एक बच्चे में दूसरे की नीयत और इच्छाओं को समझने की योग्यता है, यह बुद्धि के किस स्वरूप को दर्शाती है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, राइट आंसर आपको बताना है। ग्यारह का राइट आंसर क्या होगा? ग्यारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी अंतराव्यक्तिक बुद्धि कहलाती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह, बारह में पूछा गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में निम्न में से कौन सा कथन प्रस्तावित है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी बाल विद्यार्थियों के लिए बहुभाषी होने के उच्च संज्ञानात्मक लाभ हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह में पूछा है जेंडर भूमिकाएं खाली स्थान हैं, यानी जेंडर भूमिका क्या है। तेरह में चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है, जेंडर की भूमिका बतानी है। इसका सही answer right answer option number पहला हो जाएगा, यानी अधिग्रहित व्यवहार, यानी जेंडर की भूमिका अधिग्रहित व्यवहार है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह में पूछा है सतत एवं समग्र मूल्यांकन का प्राथमिक उद्देश्य है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर क्या होगा? चौदह का ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, यानी छात्रों की समझ को आंकना और पाठ्यक्रम तथा शिक्षा शास्त्र को उस इसके अनुसार रूपांतरित करना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह में पूछा गया है अपनी कक्षा के लिए मूल्यांकन पद्धति तय करने से पहले एक शिक्षक को किन बातों पर विचार करना चाहिए? फर्स्ट, मेरे अलावा इस इन परिणामों का उपयोग कौन करेगा? सेकंड, विशिष्ट छात्रों के अधिगम वक्र का पता लगाने का सर्वोत्तम तरीका क्या है? थर्ड, कौन सा तरीका अध्यापक को स्वयं के शिक्षा शास्त्र पर चिंतन में मदद करेगा? और फोर्थ, कौन सी विधि छात्रों को उच्चतम अंक पाने में मदद करेगी? इसके नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी चारों सही होंगे इसमें, पहला, दूसरा, तीसरा और चार, चौथा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह में पूछा गया है समावेशी शिक्षा से अभिप्राय है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर चौथा हो जाएगा, यानी समावेशी शिक्षा से अभिप्राय है कि योग्यताओं से परे होकर सभी बच्चों को गुणवत्तीय शिक्षा उपलब्ध कराई जाए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह में पूछा गया है कथन ए, पढ़ाते समय एक शिक्षक को पाठ्य सामग्री को दर्शाने के विभिन्न तरीके अपनाने चाहिए। कारण दे रखा है कि शिक्षक को अधिगम अधिगमकर्ताओं की विविध आवश्यकताओं हेतु अपने शिक्षा शास्त्र को उनके अनुकूल बनाना चाहिए। सही विकल्प आपको छांटना है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही आंसर क्या हुआ? सत्रह का ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा, यानी ए और आर दोनों सही हैं और आर सही व्याख्या करता है ए की, आर सही व्याख्या करता है ए की। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अठारह।
अठारह में पूछा है, एक बच्ची लिखाई में निरंतर कठिनाई का सामना करती है, उसे अक्षर बनाने और शब्दों के बीच अंतराल करने में चुनौती महसूस होती है। यह लक्षण किस अधिगम विकास की ओर इशारा करते हैं? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें सही राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर अठारह का सही आंसर क्या होगा? इसका right answer option number second हो जाएगा, यानी आलेख वैकल्य है, आलेख वैकल्य है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस में पूछा है, विद्यार्थियों में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को पूरा करने के लिए एक शिक्षक को, नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर क्या होगा? उन्नीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा, यानी शिक्षा शिक्षा शास्त्रीय उपागमों और मूल्यांकन के विविध साधनों का उपयोग करना चाहिए। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस। बीस में पूछा गया है, निम्न में से कौन सा सृजनात्मक का अनिवार्य लक्षण है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर बीस का सही आंसर क्या होगा? बीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी अपसारी चिंतन। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस। इक्कीस में पूछा है, छोटे बच्चे ज्ञान की संरचना और अर्थ किस प्रकार निकालते हैं? पहला सक्रिय अन्वेषण द्वारा, सेकंड खेल द्वारा, और थर्ड पदार्थों पर क्रिया और प्रयोग द्वारा, और फोर्थ है सहपाठियों और वयस्कों संग सहभागिता द्वारा। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस का सही आंसर क्या होगा? इक्कीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर फोर्थ हो जाएगा, यानी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, यानी सभी अनुसरण करते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बाईस। बाईस में पूछा गया है, एक अध्यापिका बच्चों को फोन नंबर रटने के लिए फोन नंबर के दस अंकों को तीन चार अंकों में समूह में बांटकर याद करना सुझाती है। अध्यापा अध्यापिका द्वारा सुझाई यह रणनीति कहलाती है, यानी क्या कहलाती है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, राइट आंसर आपको बताना है। बाईस का सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी खंडीकरण कहलाएगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेईस। तेईस में पूछा है, निम्न में से अधिगम की कौन सी दशा पर विद्यालयों में सबसे अधिक बल देना चाहिए? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी प्रवेश से सहभागिता द्वारा कौशलों और ज्ञान का अर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस।
चौबीस में पूछा गया है, निम्न में से कौन सा युग्म सामाजिक संरचनात्मक उपागम के अनुसार छात्रों को पढ़ने की, पढ़ने को सुसाध्य करता है? पहला दे रखा है, सलमा विद्यार्थी को नए शब्द सिखाने के लिए फ्लैश कार्ड का उपयोग करती है और उनके सही उत्तरों के लिए उन्हें ट्रॉफी देकर पुरस्कृत करती है। सेकंड दे रखा है, परामती विविध प्रकार की पुस्तकों अपने विद्यार्थियों को पढ़ने के लिए देती है। जो विद्यार्थी एक विशिष्ट पुस्तक पढ़ते हैं उन्हें नियमित रूप से पुस्तक पर परिचर्चा करने के लिए कहती है। थर्ड कहता है, अरुंधति नए शब्दों का अर्थ समझाने के लिए संदर्भ संबंधित संकेतों के इस्तेमाल पर बल देती है। और फोर्थ दे रखा है, रेखा अपने विद्यार्थियों को उन शब्दों को पांच बार लिखने के लिए देती है जो वह वर्तनी परीक्षा में गलत करते हैं। इनके नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। चौबीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा, यानी सेकंड और थर्ड अनुसरण करते हैं। कौन कौन से? सेकंड, सेकंड करता है और ये थर्ड अनुसरण करता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। पच्चीस में पूछा गया है, वो एक शिक्षक होने के नाते आप अपने छात्रों में समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य कर सकते हैं? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर तीसरा हो जाएगा, यानी समरूपों के इस्तेमाल को बढ़ावा देकर। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस। छब्बीस में पूछा गया है, निम्न में से कौन सा सार्थक अधिगम को सुसाध्य करेगा? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इसका right answer option number second हो जाएगा, यानी एक समस्या पर विविध तरीकों से विचार करने के लिए प्रोत्साहित करना। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। सत्ताईस में पूछा है, एक विद्यार्थी अपने कार्य की सफलता को आंतरिक कारणों पर आरोपित करते हैं तो उनमें खाली स्थान की भावना उत्पन्न होगी, यानी खाली स्थान की जगह पर क्या आएगा? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का सही आंसर क्या हुआ? सत्ताईस का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो जाएगा, यानी गर्व, गर्व की भावना उत्पन्न होती है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस अट्ठाईस में पूछा गया है, शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर बहुसंवेदनीय उपागम के इस्तेमाल को प्रोत्साहित करना चाहिए क्योंकि नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से राइट आंसर आपको बताना है। अट्ठाईस का राइट आंसर क्या होगा? अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर पहला सही होगा, यह अधिगम को और अधिक अधिक प्रभावशाली बनाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर उनतीस। उनतीस में पूछा है, बच्चे अक्सर विभिन्न संकल्पों के बारे में वैकल्पिक संकल्पनाएं और भ्रांतियां गठित कर लेते हैं। इस संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। उनतीस का राइट आंसर क्या हुआ? उनतीस का राइट आंसर ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा, यानी एक अध्यापिका को बच्चों द्वारा गठित वैकल्पिक संकल्पनाओं और भ्रांतियों को सख्त रूप से हतोत्साहित करना चाहिए। अगला क्वेश्चन नंबर तीस। तीस में पूछा है, निम्न में से अधिगम का कौन सा परिप्रेक्ष्य यह कहलाता है कि ठोस प्रलोभनों और पुरस्कारों द्वारा विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित किया जा सकता है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, इनमें से सही आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तीस का राइट आंसर क्या होगा? तीस का right answer option number second हो जाएगा, यानी व्यवहारात्मक। अब साथियों ये मैथ के क्वेश्चन आ गए हैं, इसमें मैथ के क्वेश्चन देख लेते हैं। मैथ में पूछा है, एक स्कूल में छियानवे शिक्षिकाओं में से तीन बट्टे आठ शिक्षिकाएं उच्च स्कूल कक्षाओं में पढ़ाती हैं। यदि उच्च स्कूली शिक्षिकाओं का दो बट्टे नौवां भाग गणित शिक्षिकाएं हैं तो यह उच्च स्कूली शिक्षाओं से गणित नहीं पढ़ाती उनकी संख्या है। नीचे चार ऑप्शन दे रखे हैं, सही आंसर आपको बताना है। इकतीस का सही आंसर क्या होगा? इकतीस का साथियों सॉल्व करने पर इसका सही आंसर तीसरा आ जाएगा, यानी इसका राइट आंसर अट्ठाईस हो जाएगा। इसे हम सॉल्व करके आपको बोर्ड पर बता देंगे। अगर आपको मैथ की वीडियो चाहिए तो प्लीज़ हमें कमेंट करें, जिससे मैं मैथ की वीडियो आपके लिए ये पूरी बना सकूं। आज मैं इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।